जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ सर्दियों का बहुत बहुत टेस्टी और बनाने में भी बहुत ही आसान, सिर्फ़ तीन चीज़ों से बनने वाली ऐसी गजक बर्फ़ी जिसमें आपको गजक, चीकी, बर्फ़ी सबका स्वाद एक ही में आने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं सर्दियों का सबसे स्वादिष्ट और सबसे हेल्दी गजक बर्फ़ी। तो गजक बर्फ़ी के लिए हमने लिया है एक कटोरी तिल। तिल हमारा 200 ग्राम है और मैं ली हूँ 150 ग्राम मूंगफली और साथ में मैं ली हूँ 300 ग्राम गुड़ ली हूँ। अब हम तीन चीज़ों से फटाफट से बर्फ़ी बनाएँगे। तो सबसे पहले हम तिल को रोस्ट करेंगे। हम कढ़ाई में तिल को डाल लिए हैं और हम इसे चलाते हुए रोस्ट करेंगे। आँच का फ्लेम एकदम स्लो रहेगा और हम इसे चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे। ध्यान रहे, तिल जल्दी भून कर रेडी हो जाता है, इसीलिए हम स्लो फ्लेम पे भूनेंगे। और जब तिल हमारा फूला फूला दिखने लगे और चटकने का आवाज़ आने लगे और हल्का सा कलर चेंज हो जाए तो समझिए हमारा तिल भून कर रेडी हो गया है। तो हम इसे कढ़ाई से निकाल लिए है। ये देखिए कितना सुंदर हमारा तिल भून कर रेडी हो गया है, एकदम फूला फूला दिख रहा है और कलर भी नहीं चेंज किए हैं हम तिल को। फिर हम उसी कढ़ाई में डाल लेंगे मूंगफली। मूंगफली को भी हम स्लो फ्लेम पर ही भूनेंगे और हम इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे, नहीं तो एक तरफ़ से जल जाएगा और एक तरफ़ से कच्चा रहेगा। इसीलिए इसे हम लगातार चलाते हुए बराबर भूनेंगे ताकि हमारा मूंगफली एकदम बढ़िया तरीके से भूनकर रेडी हो जाए। जब मूंगफली फटने लगे और इसमें से चटकने का आवाज़ आने लगे तब हमारा मूंगफली भूनकर रेडी हो जाता है और भूनने में हमको इसको 10 मिनट लगता है स्लो फ्लेम पे। और इस तरह से हमारा मूंगफली भी रोस्ट हो गया है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल ले रहे हैं। हमारा मूंगफली और तिल भूनकर रेडी हो गया है। हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, तब तक हम तिल को पीस ले रहे हैं। इसे ठंडा होने के बाद ही हम इसे पीसेंगे। तो जब हमारा तिल ठंडा हो जाए तो फिर हम तिल को सबसे पहले पीस लेंगे। हम मिक्सी जार में डालकर तिल को पीस लेंगे। ध्यान रहे, तिल को हमें एकदम से बारीक नहीं पीसना है, महीन नहीं पीसना है, इसे हमें दरदरा पीसना है। तो इसलिए हम इसे डाल लिए हैं मिक्सी जार में और इसे हम दरदरा पीस लेंगे। और इस तरह से हमारा तिल पीस कर रेडी हो गया है। इसका ढक्कन खोल के आपको दिखाते हैं, हमारा तिल पीस कर रेडी हो गया है। ये देखिए कितना सुंदर दरदरा सा पीस कर तैयार हो गया है। अब हम इसे एक बर्तन में खाली कर देंगे। ध्यान में रखिए, इसे हमको एकदम बारीक महीन नहीं पीसना है, एकदम दरदरा सा पीसना है ताकि हमारा बर्फ़ी है एकदम बढ़िया बने। इस तरह से हम पीस कर इसे एक प्लेट में निकाल लिए हैं। अब हमारा मूंगफली भी ठंडा हो गया तो हम मूंगफली को भी पीस लेंगे। तो सबसे पहले हम मूंगफली का छिलका उतारेंगे।
रोस्ट होने के बाद मूंगफली का छिलका एकदम इजीली निकल जाता है तो हम हाथ से इसे मसलते हुए इसका छिलका निकालेंगे और इस तरह से मिसते हुए हम छिलके को उतार लेंगे। ये देखिए कितना इजीली इसका छिलका निकल जा रहा है। तो हम इसको पूरे हाथ से मसलते हुए पूरे मूंगफली का छिलका अच्छे तरीके से निकाल लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से इसका छिलका निकल गया है। अब हम इसको फटक कर साफ़ कर लेंगे। सारे छिलकों को हम अलग कर दिए हैं फटक कर। अब हमारा छिलका एकदम अच्छे तरीके से निकल कर और हमारा मूंगफली एकदम से साफ़ हो गया है। तो अब हम इसको भी पीस लेंगे और इसे भी हम दरदरा ही पीसेंगे, एकदम से महीन नहीं पीसेंगे इसको। तो हम इसको भी दरदरा ही रखेंगे। इसे भी मिक्सी जार में, उसी मिक्सी जार में डाल दे रही हूँ जिसमें मैं तिल पीसी थी और डालकर हम इसे पीस लेंगे अच्छे तरीके से। और ये देखिए हमारा मूंगफली जो है पीस कर रेडी हो गया है। इसका मैं ढक्कन हटा के दिखा रही हूँ, एकदम दरदरा पीसी हूँ, महीन नहीं है। तो अब हम इसे पीस कर एक साथ कर लेंगे। मूंगफली और तिल को एक साथ हम मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से। ये देखिए कितना सुंदर हमारा पीस कर रेडी हो गया है। अब हम फटाफट से बनाएँगे। तो सबसे पहले हम गुड़ को तोड़ लेंगे छोटे छोटे टुकड़ों में। आप चाहे तो कद्दूकस से इसे क्रश करके भी डाल सकते हैं। हम इसे तोड़ लिए हैं छोटे छोटे टुकड़ों में। और फिर हम एक कढ़ाई में एक चम्मच शुद्ध घी डालेंगे। शुद्ध घी से बहुत अच्छा टेस्ट आता है बर्फ़ी का। तो फिर हम इसमें घी डालने के बाद गुड़ डाल लेंगे तोड़ा हुआ। और फिर हम आँच का फ्लेम एकदम स्लो रखेंगे, हाई फ्लेम पे हम नहीं करेंगे। और गुड़ को मेल्ट होने देने देंगे। ध्यान रखें हमें गुड़ का चाशनी नहीं बनाना है, बस इसे पिघलने देने देंगे। और जब ये पिघल जाएगा और हल्का सा झाग दिखने लगेगा तो फिर हमारा गुड़ जो है बनकर तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से हम गुड़ को मेल्ट कर रहे हैं चलाते हुए। इसे बनाना बहुत ही आसान है क्योंकि इसका कोई झंझट नहीं है चाशनी का, क्योंकि हमें बस गुड़ को पिघलाना है और जब हल्का सा झाग दिखने लगे तो ये चाशनी बनकर रेडी होता है। इसमें कोई ये नहीं है कि हमें कितना तार का चाशनी रखना है या फिर ज़्यादा देर तक इसे पकाना है, बस हल्का सा मेल्ट करना है, एक अच्छा सा कलर आ जाए और झाग इस तरह से दिखने लगे तो बस हमारा चाशनी बनकर तैयार हो गया है। अब हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इतना ही तक करना है। और फिर हम इसी स्टेज पे गुड़ में डाल देंगे तिल और मूंगफली को एकदम जो दरदरा में पीस के रखी हूँ। तो गैस हमारा एकदम स्लो ही है, इसी स्टेज पे मैं डाल ले रही हूँ। और डालकर हम फटाफट से मिक्स करेंगे, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाएँगे। तो हम गुड़ और तिल और मूंगफली को एकदम अच्छे से चलाते हुए मिक्स करेंगे ताकि हमारा बर्फ़ी एकदम परफेक्ट बनकर तैयार हो। तो इसे हम जब डालेंगे तो फटाफट से चलाएँगे लगातार ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए कितना अच्छा से हमारा परफेक्ट तरीके से गुड़, मूंगफली एकदम अच्छे तरीके से मिक्स हो गया है। तो फिर हम इसे चलाएँगे लगातार और जब कढ़ाई ये छोड़ दे और एकदम से एक सार हो जाए तो हम इसे गैस को ऑफ़ कर देंगे और हम एक ट्रे में फटाफट से तेल लगा लेंगे। तेल लगाकर चिकना कर लेंगे ट्रे को और फिर हम उसमें डाल देंगे। ध्यान रहे गर्मा गर्म ही फटाफट से हम डालेंगे और डालकर हम फटाफट से गरम गरम इसे फैला लेंगे, नहीं तो ये जम जाता है। तो इस तरह से हम सारे कढ़ाई में से निकाल के ट्रे में डाल लिए हैं और हम इसे फैला ले रहे हैं। आप चाहे तो इसे बटर पेपर में भी डालकर और बेलन से भी रोल कर सकते हैं। हम यहाँ हाथ से ही इसे फैला ले रहे हैं और जब गर्म रहे तभी इसे फैलाएँ। अगर ठंडा कर लेंगे तो ये जम जाता है गुड़। तो इसीलिए हम हाथ से गर्मा गर्म इसे चारों तरफ़ ट्रे में फैला ले रहे हैं और चारों तरफ़ हम बराबर से एक ही बराबर से चारों तरफ़ से फैला लेंगे। और ये देखिए कितना सुंदर से हम इसे एक बराबर फैला लिए हैं ट्रे में। अब हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और हम इस पे डालेंगे थोड़ा सा भुना हुआ तिल में रख ली थी। इसे मैं बर्फ़ी के चारों तरफ़ से फैला दे रही हूँ और अच्छे से बुरक दे रही हूँ और हाथ से इस तरह से दबाते हुए इसे चिपका लेंगे ताकि इस पर सेट हो जाए अच्छे से तिल। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा दिख रहा है, बर्फ़ी बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसे कट कर लेंगे और जब ये अच्छे तरीके से ठंडा हो जाए तो हम इसे कट कर लेंगे। तो ये देखिए हम इसे इजीली चाकू से कट कर ले रहे हैं। हम इसे स्क्वायर शेप में कट करेंगे। आप इसे अपने अनुसार शेप में कट कीजिए और इस तरह से हम इजीली कट कर ले रहे हैं। मेरा बेटा जो है इसे खाने के लिए बहुत ही बहुत ही जल्दी मांग रहा है तो इसीलिए मैं ज़्यादा ठंडा नहीं होने दी और गर्मा गर्म ही इसे कट कर ले रही हूँ। आप इसे जब हल्का ठंडा हो जाए तब इसे कट कीजिए और इस तरह से हम कट करके तैयार कर लिए हैं पीसेस में। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना नहीं भूलिएगा। और इस तरह से हम फटाफट से प्लेट में निकाल ले रहे हैं और सबको खिलाएँगे। ये गजक बर्फ़ी बहुत ही टेस्टी बनता है। सर्दियों में आप इसे बच्चों को बनाकर खिलाइए, बहुत ही पसंद और चाव से खाएँगे और बहुत ही फ़ायदेमंद है। मैं मिलूँगी आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।